नमस्कार दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे वशीकरण के यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज मैं आपको बदाने जा रहे हूं वशीकरण करने का एक बहुत ही शक्तिशाली अचूप उपाय जी हां जो महिलाएं अपने प्रेमी को या फिर अपने पती को अपने वश में करना चाहती है आज का ये विडियो उनके लिए है आप लोग अपने प्रेमी को या अपने पती को वश में कर सकते हैं वो भी सिर्फ एक या दो घंडे के अंदर-अंदर जी हां क्योंकि ये उपाय बहुत ही जादा शक्तिशाली है इसमें आपको जिन चीज अपनी और एक चाहिए होगा आपको कागस का टुकड़ा जी हां इन तीन चीजों के इस्तमाल से आप कर पाएंगी अपने प्रेमी को या अपने पती को अपने बश में तो दोस्तों सबसे पहले इस बात का ध्यान रखना है आपको कि मासिक धर्म का जो आपको खून लेना ह है वो आपको लेना है तीसरे दिन का जी हां तीसरे दिन का ब्लड आपको इस्तमाल करना है और जो आपका मासिक धर्म का कपड़ा होता है जिसके उपर वो ब्लड लगा होता है उसे आपको एक पानी में थोड़ा सा घोल लेना है और उसके बाद अनार की लकडी से आपको उ पार करेंगे उसके बाद आपको कागस पर आपने नाम लिखा है उस पर तीन बार फूकना है तीन बार फूकने के बाद आपको उस कागस को मोड कर उसका छोटी सी उसकी कुडिया बना लेनी है और उसे ले जाकर आपको पानी में जिहां आपके घर के आसपास कोई भी साफ प कर साफ कपड़े पहन कर जब तक आपके ये सारे काम खतम होंगे इतनी देर में ही आपका जो पती है या आपका जो प्रेमी है वो आपके बश में होगा जी हां दोस्तों यकीन मानिए ये बहुत ही जादा शक्तिशाली उपाय है जो की बहुत समय से होता रहा है बहुत समय से इसका इस्तमाल करते आ रहे हैं, इसमें जो मंत्र ही इस्तमाल करते हैं, वो कामाख्या वशीकरण मंत्र होता है, उस मंत्र को अगर आप जानना चाहते हैं, तो आप हमारे नंबर पे कॉल लगाईए, हमारे वीडियो की स्क्रीन पर आपको नंबर दिखाई दे रहा होगा, उस कि आप अपने पती को तुरंत कुछ घंडों के अंदर ही अपने वश में कर पाएंगी अगर आप उनसे कोई भी अपने मंचाही काम करवाना चाहती है या फिर आपके घर में अगर कोई सौतन है जो कि आपके पती को अपने वश में कर चुकी है तो आप अपनी सौतन से भी च इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार.